नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी। तो इस वीडियो में आपका स्वागत है जो कि CBSE रिजल्ट्स के बारे में। ऑब्वियसली बच्चे को भी बहुत कमेंट आ रहे थे, भैया आप वीडियो क्यों नहीं बना रहे हो, क्या हो गया भैया, नाराज़ हो गए हो क्या? तो कोई नाराज़ होने की बात नहीं है, क्योंकि कोई इस तरह की अपडेट नहीं थी। बट फिर भी बच्चों ने कहा कि सर मतलब कुछ बताइए सर क्या है, यूपी बोर्ड का रिजल्ट आ गया तो उसका क्या फ़र्क पड़ेगा। तो CBSE की कुछ अपडेट्स हैं जो मैं आपको बताऊंगा। एक बात ध्यान रखिएगा कि CBSE का जो फंडा है, मतलब रिजल्ट देने का,
I found this on the web for.
क्या उसके ऊपर फ़र्क पड़ेगा क्या इस बात से कि यूपी बोर्ड का रिजल्ट आ चुका है, क्या इससे फ़र्क पड़ेगा इस बात पर, वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो देखो, यूपी बोर्ड का रिजल्ट आ चुका है, यूपी बोर्ड ने अपना रिजल्ट दे दिया है। यूपी बोर्ड, अब यूपी बोर्ड ने ये रिकॉर्ड किया है इस बार कि इस रिजल्ट को बहुत फास्ट दिया और ये हिस्ट्री में पहली बार हुआ है। और मैं आपको बता दूं, यूपी बोर्ड ना बहुत पुराना बोर्ड है, अंग्रेज़ों के टाइम का बोर्ड है, 1906 में शायद ये शुरुआत हुई थी इसकी, और दुनिया इंडिया का सबसे पुराना बोर्ड है। और इस बार इन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट एक साथ घोषित कर दिया है, जो कि एक बहुत बड़ा चैलेंज है CBSE जैसे बोर्ड के सामने। अब आप कहोगे भैया ये क्या चैलेंज है, ये तो आप ऐसे ही कह रहे हो। मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ, ये चैलेंज है तो है। देखो, CBSE अपने आप को एडवांस बोर्ड मानता है, बहुत फोड़ू बोर्ड मानता है और है भी। तो अब CBSE को क्या करना पड़ेगा, CBSE को अपनी रेस्पेक्ट बचाने के लिए रिजल्ट को जल्दी देना पड़ेगा। तो जैसे कि आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि रिजल्ट 15 मई को आएगा और 25 मई के बीच में आएगा, तो मुझे तो लग रहा है अभी भी यही होगा। लेकिन अकॉर्डिंग टू सम गुप्त सोर्स रिपोर्ट्स, CBSE अब रिजल्ट को जल्दी कर सकती है। कॉपी चेक हो चुकी है, अवार्ड लिस्ट बन चुकी है, सब कुछ हो चुका है। मैं आपको इंटरनल बात बता रहा हूँ। अब CBSE चाहेगी कि वो यूपी बोर्ड के साथ ही रिजल्ट, उसके बाद एकदम रिजल्ट दे दे। तो मई के फर्स्ट वीक में, मई फर्स्ट वीक में रिजल्ट आपका आ सकता है। ये बहुत संभावना है इस बात की, CBSE आपको मई के फर्स्ट वीक में ही रिजल्ट दे दे। इस बात को आप ध्यान रखिए, इस बात पे ध्यान दीजिएगा। मैं कुछ डेटा देख रहा था कि बच्चों रिजल्ट तो आ जाएगा जब आएगा, जो पासिंग परसेंटेज है CBSE का वो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। नहीं, मैं फ़ोटो को हटाता हूँ यहाँ से। अब देखिए, ये ग्राफ है हमारे पास जो हमने तैयार किया है CBSE के डेटा से, बहुत मेहनत से ग्राफ बनाया है। इस ग्राफ को ज़रा ध्यान से देख लीजिए आप।
2019 में 83.4% था ट्वेल्थ का रिजल्ट है चार साल का, ये आप देखो यहाँ पर। 2020 में अगर देखें तो 88.78 और 2021 में जब तुम्हारे भाई ने पेपर कैंसिल करवाए थे विद सपोर्ट ऑफ ऑल, तब बिना पेपर के ही पास हुए थे बच्चे, 99.37% बच्चे पास हुए थे। सच बात तो ये है कि तब भी बच्चे सेटिस्फाइड नहीं थे बहुत सारे तो। और 2022 में लास्ट ईयर जब फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म पेपर हुए थे तब 92.71% रिजल्ट था। इस बार CBSE ने काफ़ी टाइम के बाद दोबारा वही सिस्टम अपनाया अपना पुराने वाला, जिसमें कि CBSE हाफ ईयरली और फिर प्री बोर्ड फिर बोर्ड एग्ज़ाम लेती है। तो इस बार ये संभावना है कि इस बार रिज़ल्ट थोड़ा सा कम हो सकता है पहले से, क्योंकि मैंने पहले बताया था कि इस बार जब हम कॉपी चेक कर रहे थे तो हमने क्या देखा कि बच्चे पास तो ज़्यादा हो रहे हैं बट पासिंग जो परसेंटेज है मतलब वो ज़्यादा है, बट टॉपर्स की संख्या कम हो रही है। मतलब बच्चे पास ज़्यादा होंगे और टॉपर्स की संख्या कम होगी, क्योंकि बच्चों की लिखने की हैबिट छूट गई थी और बच्चों ने उतना अच्छा नहीं लिखा जितना पहले लिखते थे। तो बेस्ट परफॉर्म करने वाले बच्चे घटे हैं और पास होने वाले बच्चे बढ़े हैं। तो बैक बेंचर्स को तो फ़ायदा है और टॉपर्स को नुकसान है। एक बात मैं और कहना चाहता हूँ, कहाँ कहाँ से आपको रिजल्ट चेक करना है, चूँकि मैं बार बार बोलता हूँ बहुत सारी फर्जी वेबसाइट्स हैं। CBSE वेबसाइट है C B S E result dot N I C dot in, result digital locker dot G O V dot in, C B S E dot G O V dot in, Umang app, digi locker और Exam Jankari पर मैं लाइव रहूँगा रिजल्ट के टाइम पर, और आप मुझे रोल नंबर बताएंगे और मैं लाइव आपका रिजल्ट देखकर बताऊंगा। इसके अलावा मैं एक बात और बता दूं, Exam Jankari की वेबसाइट भी आ गई है और इसकी वेबसाइट है Exam Jankari, ये वो जान नहीं है जो तुम्हारे वाली है, ये जान है डॉट कॉम। और इस पर रिजल्ट का लिंक हम दे रहे हैं अभी, इस पर रिजल्ट आप क्लिक करके इस पर भी हम CBSE का लिंक होगा यहाँ पर भी दे देंगे ताकि आपको आराम रहे, वहाँ से भी आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो चिंता की बात नहीं है, सब पास होंगे, मेरा आशीर्वाद है सब पास हों, खुश रहें। ये देखो मैं क्या क्या लिख रहा हूँ आपके लिए, खुश रहें और हिम्मत रखें। और एक बात ध्यान रखें कि कभी भी डरने से कुछ नहीं होता, मेहनत करने से, आगे बढ़ने से कुछ होता है। डर तो लगता है, मैं ये नहीं कहता, बट आपको डरना नहीं है और आपको आगे बढ़ना है, अपने मम्मी पापा के सपनों को पूरा करना है। मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट, और आप लोग भी एक दूसरे को ऑल द बेस्ट कहिए, मैं हर वीडियो में यही कहता हूँ। तो अगर फर्स्ट वीक में भी आता है रिजल्ट तो कोई डरने की बात नहीं है, जो आएगा सामना करेंगे उसका, और जो भी चीज़ें होंगी बताता रहूँगा आपको मैं। बस रिक्वेस्ट यही है कि फ़र्जी चैनल से बचें, फ़र्जी वेबसाइट से बचें, फ़र्जी यूट्यूब वीडियो से बचें, अपनी पढ़ाई करें। दसवीं के बच्चे इलेवेंथ में एडमिशन ले लिया होगा उसको आगे पढ़ें, और ट्वेल्थ के बच्चे अब आगे CUET और अपनी जेई NEET की तैयारी करें। जेई का NEET का पेपर सात मई को है। Wish you all the best. तो thank you very much, love you all.